हेलो एवरीवन, आज हम बात करने जा रहे हैं ग्रुप्स की। तो ग्रुप्स होता क्या है? Suppose let G be an algebraic structure where asterisk is a asterisk is a binary operation, binary operation, then G and asterisk is called group, is called a group. और ये ग्रुप कब कहलाता है? जब ये चार प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है। वो कौन सी चार प्रॉपर्टी हैं? पहली closure, closure property, second associative property, third identity element, identity element, और फोर्थ क्या है? Inverse element. फोर्थ क्या है? Inverse element. अगर कोई भी क्वेश्चन या कोई भी जो हमारे पास कोई भी क्वेश्चन आएगा उसमें अगर ये चार प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है, ये चार प्रॉपर्टी अगर हैं उसमें, तो वो क्वेश्चन क्या होगा? ग्रुप होगा। वो जो क्वेश्चन है वो ग्रुप। अगर वो क्वेश्चन क्लोजर प्रॉपर्टी को, को सेटिस्फाई कर रहा है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है और आइडेंटिटी एलिमेंट को भी सेटिस्फाई कर रहा है और इनवर्स एलिमेंट को भी सेटिस्फाई कर रहा है, तो वो हमारा क्वेश्चन क्या होगा? ग्रुप होगा। कि वो जो, जो सेट होगा वो हमारा क्या होगा? वो ग्रुप होगा। आज हम बात करने जा रहे हैं इनफाइनाइट सेट के बारे में। इनफाइनाइट सेट क्या वो होते हैं जो मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो काउंट नहीं हो कर सकते हम लोग, वो क्या होते हैं? Infinite set. एक क्वेश्चन है इनफाइनाइट सेट का, क्वेश्चन है जी बी आर क्या है? G be the set of, set of all real number, all real number के हमारे पास एक सेट है, ठीक। कंडीशन क्या दे रही है? A asterisk B into A B divide by two. ये यहाँ कंडीशन है। हमको क्या दिखाना है कि जो कंडीशन हमारी ये है ये ग्रुप है, ठीक। हमको ये बताना है कि सारे रियल नंबर हमारे क्या है? ग्रुप है, अगर जो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहे हैं। चलिए इसको हम लोग प्रूफ करने से पहले हम लोग इस चार प्रॉपर्टी को प्रूफ करेंगे कि ये, अगर ये प्रॉपर्टी प्रूफ करने से पहले हम ये चेक करेंगे ये क्लोजर है कि नहीं है, एसोसिएटिव है कि नहीं है, आइडेंटिटी है कि नहीं है, इनवर्स है कि नहीं है। तो चलिए हम पहले प्रूफ करते हैं क्या क्लोजर, ये प्रॉपर्टी क्लोजर है कि नहीं है।
चलिए क्लोजर प्रूव करेंगे। तो यहाँ पे हम सॉल्यूशन लिखते हैं, ठीक, क्लोजर के लिए, पहले के लिए क्लोजर के लिए हम लोग सॉल्यूशन लिखते हैं। क्लोजर क्या होता है? अगर A B belongs to G, अगर A B belongs to G है, अगर ए बी बिलोंग कर रहे हैं जी के, तो हमारा क्या होगा, A asterisk B belongs to G, ये भी ग्रुप से बिलोंग करना चाहिए। और यहाँ कंडीशन क्या दी हुई है, A B divide by two, और ए बी हम डिवाइड बाय, ये कहेंगे A B divide by two also belongs to G. अब हम दो एग्जाम्पल ले लेते हैं। कोई हमारे पास जो रियल नंबर है, रियल नंबर चाहे वो 2.5 भी हो सकता है, 3 हो सकता है, 7 हो सकता है, और 0.5 भी हो सकता है, 0.5 हो सकता है। ये हमारे रियल नंबर हैं, ठीक। अगर हम एग्जांपल ले लें, ए, ए हमारा 3 है, ठीक, और बी हमारा क्या है, 7 है, ठीक। तो अगर यहाँ पर पुट कर दें हम लोग 3 into seven divide by two, three seven जा ट्वेंटी वन और डिवाइड बाय टू, अगर इसको डिवाइड कर देंगे हम लोग, हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, 10.5 आएगा। और 10.5 हमारा क्या है, रियल नंबर है। तो हमारी फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है क्लोजर की, प्रूफ हो गई, सेटिस्फाई हो गई कि हमारा जो 10.5 जो हमारा आया है, A B divide by two belongs to क्या है, जी, क्या है, ये ग्रुप में बिलोंग कर रहा है। तो हमारा क्या होगा, ये तो हमारा ये क्लोजर होगा, एस्ट्रिक इज क्लोजर, क्या होगा, क्लोजर इन ग्रुप, ठीक। ये हमारा क्लोजर को सेटिस्फाई कर रहा है। अब हम बात करते हैं किसकी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी की बात करते हैं। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या कहती है? एसोसिएटिव प्रॉपर्टी आपको जाने से पहले ये बता दें, एस्ट्रिक, ठीक, और एडिशन, अगर ये आपको ग्रुप में दिए रखा है तो ये हमेशा क्या होगा, एसोसिएटिव होता है। एस्ट्रिक सिंबल और प्लस सिंबल हमेशा एसोसिएटिव होता है, और सब्ट्रैक्शन और डिवीजन एसोसिएटिव नहीं होता है। सिर्फ मल्टीप्लिकेशन, ठीक, और एडिशन क्या होता है, एसोसिएटिव होता है, ठीक। तो प्रूफ करते हैं एसोसिएटिव। एसोसिएटिव क्या होता है, A asterisk B into C equal to क्या होता है, equal to A asterisk B asterisk C. ये हमारा एसोसिएटिव होता है। इसमें एसोसिएटिव क्या प्रूव करते हैं, एल एच एस इक्वल है आर एच एस के। अगर L H S R H S के इक्वल है तो ये प्रॉपर्टी क्या है, एसोसिएटिव है। तो यहाँ पे करते क्या है, हमको एक वैल्यू दी रखी है, क्या दे रखी कंडीशन में, A asterisk B equal to A B divide by two. तो यहाँ क्या करेंगे, ए इसमें लगा लेंगे प्रॉपर्टी को, ठीक, B C divide by two, ठीक, इधर भी वही काम करेंगे, A B divide by two asterisk C, ठीक, मल्टीप्लाई कर देंगे मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक, तो ये वैल्यू क्या निकल के आएगी, ए बी सी डिवाइड, ये क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, A B C divide by four. अब ये देखिए आप, A B C four equal to A B C equal to four, L H S equal to R H S. क्या हुआ, हमारा L H S R H S के इक्वल आ गया, मतलब ये प्रॉपर्टी हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है, ठीक, क्योंकि हमारा L H S R H S के इक्वल आ गया, मतलब ये प्रॉपर्टी क्या है, एसोसिएटिव भी है। क्लोजर हो गया, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी हो गया, ये क्लोजर प्रॉपर्टी भी है और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी भी को हम लोग ने सॉल्व कर लिया। अब बचे क्या है, दो, आइडेंटिटी एलिमेंट और इनवर्स एलिमेंट। अब बात करते हैं आइडेंटिटी एलिमेंट को फाइंड करना। आइडेंटिटी एलिमेंट, आइडेंटिटी एलिमेंट क्या आता है, A E equal to A. E क्या है हमारा, आइडेंटिटी एलिमेंट है। मतलब कहने का है, अगर हम कहता है अगर हम कोई भी आइडेंटिटी एलिमेंट को अगर हम मल्टीप्लाई करें तो उसका वैल्यू क्या आनी चाहिए, ए आनी चाहिए। अगर ए को किसी आइडेंटिटी एलिमेंट से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका आंसर क्या आना चाहिए, हम, हमको ए ही मिलना चाहिए। तो हमको कंडीशन दे रखी है A into B equal to A B divide by two. तो क्या करेंगे, सिंपल सी बात, ए ई डिवाइड बाय टू कर लेंगे और ए, ए ई टू को इधर ट्रांसफर कर देंगे तो ए बी आ जाएगा और ये कट जाएगा, ए ए कट जाएगा, तो हमारी ई की वैल्यू क्या आएगी, आइडेंटिटी एलिमेंट की वैल्यू क्या आ गई, टू आ गई। और two is a identity element in group. और टू क्या है हमारा, जो two is the identity element, identity element in, in group. क्यों? क्योंकि हम, हमको क्या डालना है, ऑल रियल नंबर, और टू हमारा रियल नंबर में आता है। तो हमारा क्या हुआ, two is a identity element, मतलब हमारी ये प्रॉपर्टी भी सेटिस्फाई हो गई, आइडेंटिटी एलिमेंट भी हमारा निकल आया। आइडेंटिटी एलिमेंट क्या है, ई की वैल्यू टू, ई क्या है हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट और इसकी वैल्यू क्या आई टू, और टू हमको सेटिस्फाई कर रहा है हमारे क्या कंडीशन में, ऑल रियल नंबर में हम, हमको टू मिलेगा। ठीक, अब हम बात करते हैं इनवर्स एलिमेंट की बात करते हैं। ठीक, अब इनवर्स की बात करते हैं। इनवर्स में कंडीशन होती है ए इनवर्स ई। हमको किसी भी एलिमेंट को अगर हम उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करें तो हमको क्या मिलना चाहिए, क्या आइडेंटिटी एलिमेंट मिलना चाहिए। ठीक, तो इसमें करेंगे क्या, हमको कंडीशन पहले से गिवन है, तो A into B E, E हमको गिवन है, क्या आएगा, ई इक्वल टू हमारे पास टू है, तो इसको यहाँ वैल्यू लिख देंगे, क्या है ए बी, ए बी क्या है हमारे पास, ए बी बाई टू, हमको कंडीशन गिवन है, और ई की वैल्यू क्या है टू, ई की वैल्यू क्या है हमारे पास टू, इसको टू को उधर भेज देंगे तो हमारे क्या आएगा, ए बी की वैल्यू क्या आएगी, फोर आ जाएगी। और यहाँ के बी वैल्यू अगर हम लोग निकाल लेंगे तो बी की वैल्यू क्या आएगी, फोर बाई ए, और, और inverse of A, Inverse of A is four by A belongs to four by A और ए बिलोंग्स टू क्या है, ग्रुप, और क्या है, A belongs to group, A क्या है, बिलोंग कर रहा है ग्रुप में। तो ए, आप सोच रहे होंगे कि इनवर्स ऑफ ए, यहाँ तो बी लिखा हुआ है तो कुछ नहीं, यहाँ हम जो हमको कंडीशन आती है इनवर्स की, A asterisk A inverse E, आप इसी तरह सॉल्व कर सकते हैं, चाहे तो A A inverse by two ले लें और फिर क्या करें, ए इनवर्स की वैल्यू हमारे फोर आ गई और यहाँ पे क्या वैल्यू आ जाएगी इसकी, इसकी वैल्यू आ जाएगी क्या, ए इनवर्स, ए इनवर्स क्या आएगी, फोर बाई ए वैल्यू आएगी। और ए हमारा क्या बिलोंग्स कर रहा है, एक ग्रुप में बिलोंग्स कर रहा है, मतलब ये एलिमेंट, ये जो कंडीशन है इनवर्स को भी सेटिस्फाई कर रही है। तो ये सारे हमारे जो कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो ये ग्रुप क्या है, ये कंडीशन क्या है, जो ये क्वेश्चन क्या है, जो हमारा ऑल रियल नंबर क्या है, ग्रुप है, क्या है ये ग्रुप है।